हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज बच्चों हम करने वाले हैं लेसन नंबर जो है आपका, वो है आपका लेसन नंबर सेवन, पार्ट का नाम है the race, मतलब दौड़। बच्चों ये चैप्टर बिल्कुल इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर लिखें। और बच्चों इस लेसन में क्या है कि सरकारी स्कूल में वार्षिक खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें दौड़ होती है, दौड़ में लड़कियां भाग लेती हैं। तो सब तंदुरुस्त थी, हष्ट पुष्ट बढ़िया थी, लेकिन एक लड़की जो थी वो दुबली पतली कमज़ोर थी, उसका नाम था मीना। सब कह रहे थे कि तुम नहीं जीत पाओगी, लेकिन वो कह रही कि हम जीतेंगे, मैं दौड़ूंगी। दौड़ शुरू होती है, कभी कोई आगे निकल जाता है, कभी कोई फिसल जाता है। आप चैप्टर में ज़रूर पढ़ें अगर आपने नहीं पढ़ा तो। और इस तरह से आखिरी में जो है कौन जीतता है वो आपको पता ही है, वन एंड ओनली मीना। ठीक है, आखिरी में कौन जीतता है, मीना जीत जाती है। इस तरह से चैप्टर खत्म हो जाता है। तो हम चलते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले आपको एक्सरसाइज में देखने के लिए मिलेंगे रीड एंड लर्न, पढ़ो और सीखो। तो बच्चों आपको सबसे पहले रीड एंड लर्न दिया गया है पढ़ने और सीखने के लिए। इसमें कहा गया है Mala says I want to be a doctor, Mala says that she want to be a doctor. ठीक है, जैसे कि देखो मैं आपको बताऊं, एक जो लिखा है Mala says I want to be doctor, मतलब माला कहती है कि मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। ठीक है, और Mala says that she wants to be a doctor. ठीक है, और माला कहती है कि वह एक डॉक्टर बनना चाहती है। इस तरह से आप इनको रीड एंड लर्न पढ़ो। ठीक है, आपको भी इनको पढ़ना है। इसके बाद आपको जो दिए गए हैं, देखिए बच्चों, इसके बाद जो है आपको दिए गए वर्ड पावर में क्या, खेलों के नामों के साथ, अच्छा रीअरेंज है ना, rearrange the letter to spell the names of खेल। आपको क्या करना है, ये नाम जो है इधर उधर हो गए हैं इनकी जो स्पेलिंग है, लेकिन आपको रीअरेंज करके सही लिखना है। देखो पहले में बनना है आपको चेस, ठीक है, फिर बनना है लूडो, फिर टेबल टेनिस, फिर कैरम, फिर badminton, tennis, football, hockey, cricket और कबड्डी। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। अगला है कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन, बौद्धिक प्रश्न। तो देखो कहानी को ध्यान से पढ़िए, दौड़ में छह लड़कियां हैं, उनके कामों को क्रम से व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, जैसे कि कहानी में अब देखो सबसे पहले कौन कौन सी लड़कियां हैं कहानी में। देखो एक तो माला है, रानी है, नीरजा है, जो आप कहानी में बता रहा हूँ आपको बताई मैंने शुरू में पाठ में, उसमें शोभा है, मीना है और लता है। कौन जीता है? मीना जीतती है, है ना। देखो इसको करना क्या है, तो बच्चों क्वेश्चन में आपसे ये कहा गया है आपको करने के लिए कि जिस कहानी में जिस सीक्वेंस में इनके नाम आए हैं एक के बाद एक के बाद एक, वो हमको बताना है। उस सीक्वेंस में उन लड़कियों के नाम लिखिए कि सबसे पहले किसका किरदार आया है, उसके बाद किसका, उसके बाद किसका, उसके बाद किसका।
तो इसका आंसर आपको यहाँ से लिख देना है। सबसे पहले शोभा की बात हुई, फिर रानी की बात हुई, फिर लता की, फिर नीरजा, फिर माला और अंत में जो है मीना जीत गई। तो आपको यहाँ से लेकर जो आपका यहाँ से तक आंसर है वहीं आपको भरना है। अगला है write whether the following statement true और फॉल्स। तो बच्चों आपको बताना है ट्रू है कि फॉल्स है। तो Meena is tall strong and well built, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा, आपको लिखना है एफ, ठीक है, क्योंकि मीना जो है कमजोर थी ना कि स्ट्रॉन्ग थी। Rani loses her balance and falls down, तो ये भी बिल्कुल आपका सही है, ठीक है। जो रानी जो है लॉसेस हर बैलेंस, उसने अपना बैलेंस खो दिया और वो नीचे गिर गई, ये गलत है। Neerja looks backs and loses her lead, बिल्कुल सही, ट्रू यानी सही है। माला रन्स केयरलेसली, बिल्कुल ट्रू, बिल्कुल सही है। और अगला है the whole crowd cheers Mala, false, the whole crowd cheers Meena, ठीक है। पूरी जनता ने किसको चीयर्स किया? मीना को किया, ना कि माला को। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। अगला है why have the student, अच्छा क्वेश्चन आंसर आ गए। Why have the student of the government middle school assemble on the playground. तो बच्चों भी क्यों एकत्रित हुए तो, तो मैंने आपको बताया है उस दिन दौड़ थी, है ना, दौड़ थी तो इसलिए वो एकत्रित हुए। तो इसका सही आंसर है द एनुअल, इसको देखो यहाँ से लिख देना आपको, ठीक है। The annual sport day was celebrated so the student of government middle school have assemble to the playground. तो आपको अगर ज़्यादा नहीं लिखना है तो आप यहाँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक लिख दें, ठीक है जी वाली। The annual sport day was celebrated, क्या मनाया जा रहा था? वार्षिक खेल उत्सव, ठीक है। अगला है what event is about to begin, क्या होने वाला था? तो लिखा द दो सौ metre, two hundred metre race is about to begin, मतलब 200 मीटर की रेस होने वाली थी, ठीक है। अगला है how many girls are taking part in the race, कितनी लड़कियां थी? तो छः लड़कियां, six girls are taking part in the race, ठीक है, छः लड़कियां जो हैं भाग लेने वाली थी। अगला है why do girls feel that Meena would not win, तो लड़कियों को क्यों लग रहा था कि मीना नहीं जीत सकती? तो इसका सही आंसर है girls feel the Meena would not win तो because she is short and thin, छोटी और पतली थी वो, ठीक है बच्चों। अगला है who gives the signal to start the race, किसने दिया signal? The game teacher gives the signal to start the race, तो गेम टीचर ने सिग्नल दिया कि जो है स्टार्ट करिए रेस को, ठीक है, यानी शिक्षक ने, खेल गुरु। अगला है how does Meena run all through the race, ठीक है, तो पूरी दौड़ में मीना कैसे दौड़ी? तो Meena run slowly but steadily, है ना, मतलब धीमे धीमे दौड़ी लेकिन स्थिरता से दौड़ी, है ना, सही ढंग से, ना तेज ना ज़्यादा धीमा। देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, क्या है देखिए अगला question, what do you think who helped Meena, आप क्या सोचते हैं कि मीना की मदद किसने की? तो इसका सही आंसर है हर सेल्फ कॉन्फिडेंस, किसी ने मदद नहीं की उसने, उसने खुद अपनी मदद की, उसका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस था उसने खुद की अपनी मदद की, तो her self confidence helped Meena, ठीक है।
अगला है what make you a winner, ठीक है, तुम्हें विजेता कौन बनाता है, तो इसका सही आंसर है self confidence make us a winner, हमें अपना खुद का आत्मविश्वास ही विजयी बनाता है। अब है आपकी ग्रामर। ग्रामर में आपसे कहा गया है कि वाक्यों को पढ़िए, ठीक है, रीड द फॉलोइंग सेंटेंस। तो now read, Deepa says I want to be a writer, Deepa says he that she want to be a writer. मतलब दीपा बोली मैं राइटर बनना चाहती हूँ और दीपा बोली वह राइटर बनना चाहती है। अब दिए गए वाक्यों को उपयुक्त अनुसार पुनः लिखें। तो देखो पहला क्वेश्चन है Mona says I want to be a cook, तो इसका आंसर है Mona says that she want to be a cook, ठीक है। Gopal say I want to be a player, तो Gopal says that he want to be a player. Ram says I want to be an officer, तो Ram says that he want to be an officer, है ना, इसको आप लिख सकते हैं इजीली, ठीक है। चौथा है Arif says I want to be a pilot, तो Arif says that he want to be a pilot. और लास्ट है Radha says I want to be an inspector, आखिरी है आपका Radha says that he wants she wants to be an inspector, ठीक है। अगला है at the end of the race is newspaper reporter asked Meena a number of question using the information, write the paragraph in the reporter speech, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक परिच्छेद मतलब एक प्रकार से स्पीच लिखना है, ठीक है, रिपोर्ट लिखना है। तो आप देखो, तो आप बच्चों आपको बुक में भरने के लिए पांच लाइनें दी जा रही हैं इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टू है ना, जो ग्रामर वाला है। तो उनमें पांच लाइनों में आप इस प्रकार पहली लाइन तो आपको देखो मिल जाएगी भरी हुई, पहली लाइन भरी है Meena says that she gets up early in the morning, ठीक है। दूसरे में भरना है Meena says that she runs four kilometre every day, उसने कहा कि वो चार किलोमीटर रोज दौड़ती है ना। अगला है Meena says that she has milk and parathas after the exercise. अगला है Meena says that she goes goes to school at eleven o'clock, वो ग्यारह बजे स्कूल जाती है, है ना, एक्सरसाइज के बाद दूध और पराठे लेती है। Meena says that she is there till five o'clock, है ना। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए मैं आपको बता ले, ले चलता हूँ। अगले क्वेश्चन में आपको लेट्स टॉक में आपको इनके आंसर देना है, which game do you play, तो आप कौन सा गेम खेलते हैं। तो बच्चों जो भी आपको गेम अच्छा लगता है वो आप भर सकते हैं, ठीक है। फिर दूसरे में है which it is an indoor games और आउटडोर गेम, आपने जो भरा है वो इंडोर गेम है कि आउटडोर है, मतलब बाहर खेले जाने वाला है कि अंदर। तो इधर क्रिकेट भरा हुआ है तो क्रिकेट तो आउटडोर गेम है, बाहर खेले जाने वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है do you use to net in the this game, तो आप क्या नेट का इस्तेमाल, जाल का इस्तेमाल करते हैं, तो भैया जाल का इस्तेमाल हम नहीं करते, ठीक है। अगला है do you use in a bat in this game, तो क्या आप इस गेम में बैट का यूज़ करती हैं, तो जी हाँ, है ना, बैट का तो यूज़ होगा ही इस गेम में। अगला है do you use in a stick in this game, stick का, छड़ी का यूज़ करते हो, नो, ठीक है। How many players take part in this game, तो ट्वेंटी टू खिलाड़ी होते हैं क्रिकेट में, तो ट्वेंटी टू इधर जो है लिखे हुए हैं। इस तरह से आपका जो है क्लियर हो जाता है। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं अगले चैप्टर में बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।